हेलो एवरीवन, तो लास्ट वीडियो में हमने Pemutation Combination का जो सेकंड एक्सरसाइज था बहुत अच्छे तरीके से उसको कंप्लीट किया था, जहां पे हमने फैक्टोरियल चीज जो थी ना हमारी फैक्टोरियल, उसको बहुत अच्छे तरीके से समझा था। आज का जो वीडियो है यहाँ पे हम लोग है ना Pemutation और Combination का जो पहला पार्ट है, पहला जो टॉपिक है जिसमें नाम में सारी चीजें छुपी हुई है Pemutation, उसको आज समझेंगे। इसका मीनिंग आपको मैंने पहले ही बता दिया था, लेकिन मैं यहाँ पर फिर से आपको उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं नौशाद स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials पर। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक आपने मुझे मेरे Instagram आईडी पे फॉलो नहीं किया तो ninety seven under under ninety seven underscore Mansuri पे जाके आप क्या कर सकते हैं, मुझे वहां पे जाके फॉलो कर सकते हैं। ओके, और फॉलो करने के बाद क्या करना है, आपको कोई भी क्वेश्चन में कहीं पर भी कैसा भी डाउट आए आपको क्या करना है, सिंपल उसका फोटो क्लिक करना है, स्क्रीनशॉट लेना, मुझसे शेयर करना है। उसका डाउट मैं आपको बिंदास एकदम अच्छे तरीके से Instagram के थ्रू मतलब कवर करने की कोशिश करूंगा और उसका डाउट आपका क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो स्टार्ट करें। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो है Pemutation. Pemutation जो क्या होता है मैंने आपको पहले ही बताया था, वो होता है जब भी क्वेश्चन में आपको सिलेक्शन और उसको अरेंज करने बोला, मतलब कुछ चीजों को सिलेक्ट करके और उसको अरेंज करना है, तब हमें Pemutation और Combination का फॉर्मूला अप्लाई करना है। ठीक है, इस, इसका एक एग्जांपल देता हूं। मान लो मेरे पास पांच टाइप के चॉकलेट है और मुझे दो किसी भी एक टाइप का चॉकलेट सिलेक्ट करना है और इसको ना मतलब पांच टाइप के ऐसे चॉकलेट्स हैं ऐसे रखे हुए पांच पोजीशंस पे, वन टू थ्री फोर फाइव, और इसमें से मुझे ना कोई भी आ, कोई भी एक चॉकलेट सिलेक्ट करना है और इसको अरेंज करना है। इधर पे सिक्स बनाने चलेगा, सिक्स चॉकलेट्स है सिक्स टाइप्स के, तो मेरे को क्या करना है, सिंपल से इसको सिलेक्ट करके मतलब किसी एक को चूज करके उसको डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन पे अरेंज करना है। तो मान लो पहला चॉकलेट सी वन है, तो सी टू है, सी थ्री है, ऐसे करके मैं लिख दूं C four, C five and C six, ऐसे छह चॉकलेट्स हैं और मुझे ना वन को है ना छह पोजीशन पे अरेंज करना है। तो मैंने एक को सिलेक्ट किया और उसको डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन पे अरेंज करना है। उस टाइम पे मेरा क्या होगा, Pemutation का फॉर्मूला अप्लाई होगा। Combination के केस में सिर्फ हम लोग को सिर्फ सिलेक्शन करना होता है, हम लोग को ना कोई भी एक सिलेक्ट करना होता है, उसको अरेंज करना हम लोग का काम नहीं है, हम लोग को सिर्फ सिलेक्ट करना है और उसके बाद उसका आंसर निकाल के दे देना है। क्लियर है? चलो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है आज, उसको स्टार्ट करने से पहले आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए एनपी एनपी एनपीआर का, यानी कि Pemutation का। मतलब मान लो हमारे पास एन नंबर ऑफ जो भी आ, कुछ ये चीजें दी हुई, जैसे मैंने एग्जांपल दिया चॉकलेट्स दिए हुए, उसमें से हम लोग को मान लो कि आर नंबर ऑफ जो चॉकलेट्स है वो सिलेक्ट करना है और उसको अरेंज करना है। तो उसका फॉर्मूला इस तरीके से आता है क्या, n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल। ये समझ लो फॉर्मूला कैसे, फिर से मैंने बता दे रहा हूँ, एक बार फिर से समझ लो। कभी भी मेरे पास मान लो एन नंबर ऑफ चॉकलेट्स है, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, या फिर एन नंबर ऑफ पेन्स है, एन नंबर कोई भी अलग अलग वैरायटीज के मेरे पास एन नंबर ऑफ पेन्स है, उसमें से मुझे कितने नंबर ऑफ पेन सिलेक्ट करना, r number of pen select करना, राइट। उस केस में क्या होगा, मैंने सिलेक्ट कर लिया और उसको क्या करना है, सिंपल से अरेंज करना है। तो उस टाइम पे मैं कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करूंगा, एनपीआर का, वो क्या होता है n factorial upon n minus r factorial. Combination का फॉर्मूला थोड़ा थोड़ा ऐसे ही है, लेकिन उसको अभी हमें पढ़ना नहीं है, जब स्टार्ट होगा तो उसे भी मैं बता दूंगा। ठीक है, स्टार्ट करें क्वेश्चन के साथ, कर देते हैं फटाफट से। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो क्या, फाइंड एन करना। हमें क्या फाइंड करना है, एन। एन कैसे फाइंड आउट करेंगे, चलो फटाफट क्वेश्चन को लिख लेता हूं मैं।
एन की वैल्यू क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है। हमको क्या दिया हुआ है, N P six is to N P three equal to one twenty is to one दिया हुआ है। दैट मीन्स क्या होता है, N P six divided by N P three equal to one twenty divided by one, that is one twenty upon one. Clear है इतना। उसके बाद क्या होगा, देखो एनपीआर का फॉर्मूला आपको याद करना है। एनपीआर का फॉर्मूला क्या होता है, N factorial upon N minus R का फैक्टोरियल। तो देखो ये एनपीआर जैसे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, तो यहाँ पर सिंपल से हम लोग क्या करेंगे, एनपीआर का फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। तो अप्लाई कर देंगे तो क्या जाएगा, एन का फैक्टोरियल अपॉन एन माइनस सिक्स का फैक्टोरियल। इतना क्लियर है। सिमिलरली यहाँ पर भी वही सेम चीज करेंगे। देखो ये क्या हो जाएगा, एन का फैक्टोरियल अपॉन एन माइनस थ्री का फैक्टोरियल, ये भी क्लियर है आपको। और 120 को मैं एज इट इज ही रखता हूँ। अब क्या करूँ, यहाँ पे डिवीजन है, डिवीजन को जब हम लोग उल्टा करते हैं तो क्या हो जाता है, मल्टीप्लीकेशन बन जाता है। तो n factorial upon n minus R का फैक्टोरियल यानी कि एन माइनस सिक्स का फैक्टोरियल मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये नीचे वाला ऊपर यानी कि एन माइनस थ्री का फैक्टोरियल अपॉन में एन का factorial is equal to one twenty. N factorial n factorial get cancelled. अब यहाँ पे हम लोग कुछ तो भी अरेंजमेंट करना पड़ेगा, कुछ तो भी सेटिंग, मतलब हमारे हिसाब से हमको क्वेश्चन को बनाना पड़ेगा ताकि कुछ चीजें कैंसिल हो और हमको हमारा आंसर मिले। तो देखो एन माइनस थ्री फैक्टोरियल को मैं छोटा करने जाऊंगा तो n minus three multiply by n minus two multiply by n minus one ऐसे करते करते चला जाएगा। लेकिन जब मैं इसको करूंगा, सॉरी एन माइनस थ्री को छोटा करेंगे तो n minus three multiply by n minus four होगा, एक एक कम होते जा रहा है, मतलब कि जो माइनस वाला नंबर है ना वो बढ़ता चला जाएगा। समझ में आ रहा है? मतलब जो नेक्स्ट टर्म आएगा n minus three minus one यानी कि एन माइनस फोर हो गया। उसके बाद जो टर्म आएगा, उसके बाद जो टर्म आएगा वो क्या आएगा, n minus three minus one तो पहले से था, एक और माइनस हुआ तो ये क्या बन जाएगा एन माइनस फाइव, इस तरीके से बढ़ता चला जाएगा। लेकिन मैं जब इसको करूंगा तो इसको मैं जब करूंगा इस तरीके से तो ये बढ़ता चला जाएगा, तो उसको ही मेरे को यहाँ पे अरेंज करना है। देखो कैसे करता हूँ, तो देखो इसको थोड़ा सा मिटा दो, ये काम की चीज नहीं है फिलहाल के लिए, इसको मैं रफ करता हूँ। देखो यहाँ पे मैं क्या समझाने की कोशिश करता हूँ, इसको समझते हैं। अब यहाँ पे मान लो मैंने n माइनस थ्री फैक्टोरियल को अभी एक्सपांड कर रहा हूं, तो सेकंड टर्म क्या आएगा, n minus three minus one, that means n minus three minus one, देखो minus minus plus minus three और माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस फोर। तो माइनस थ्री माइनस वन मत लिखो, इससे अच्छा यहाँ पे एन माइनस फोर लिख दो, क्या लिख दो, एन माइनस फोर। सिमिलरली इसके बाद क्या आएगा, एन माइनस फाइव, और उसके बाद क्या आ जाएगा एन माइनस सिक्स, उसके बाद एन माइनस सेवन, ऐसे करते करते चला जाएगा। लेकिन हम लोग यहीं तक रखेंगे, क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर में एन माइनस सिक्स का फैक्टोरियल है और यहाँ पे क्या आ जाएगा 120। तो 120 को मैं जरा तोड़ने की कोशिश करता हूँ। 120 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 120 को मैं लिख सकता हूँ सिक्स इंटू फाइव, कितना सिक्स फाइव है थर्टी, और थर्टी मल्टीप्लाई बाय फोर। ऐसा क्यों ब्रेक किया, इस तरीके का क्वेश्चन मैं आपको फैक्टोरियल में समझा चुका हूं। अगर नहीं समझ में आया तो आप उस क्वेश्चन इस वीडियो में जाकर इस चीजों को समझे, ऐसा हम लोगों ने क्यों तोड़ा, अभी समझ में आ जाएगा। देखो यहाँ पे ये ये कैंसिल, यहाँ पे क्या बच गया एन माइनस थ्री, यहाँ पे क्या बच गया एन माइनस फोर, यहाँ पे क्या बच गया एन माइनस फाइव। अब देखो यहाँ पे क्या बच गया six into five into four ऐसे कुछ बच गया, राइट है। अब देखो n की वैल्यू कोई भी आप अपने हिसाब से एक बार सिलेक्ट करके देखो क्या हम लोग का राइट है। मान लो मैं टेन लेता हूँ तो टेन टेन लूंगा तो ये पहला नंबर क्या आ जाएगा हमारा, टेन लेंगे टेन माइनस थ्री क्या हो जाएगा सेवन, यहाँ पे टेन लूंगा टेन माइनस फोर क्या हो जाएगा सिक्स, और उसके बाद टेन टेन लूंगा टेन माइनस फाइव क्या हो जाएगा फाइव। देखो एक नंबर हर बार रिड्यूस हो रहा है, एक नंबर क्या रिड्यूस हो रहा है, तो यहाँ पर भी एक नंबर रिड्यूस तो हो रहा है लेकिन हमारा नंबर हमको करेक्ट नहीं मिल रहा है। हम लोग क्या करेंगे, दोनों साइड को क्या कर देंगे, कंपेयर करेंगे। क्या करेंगे, कंपेयर। तो जब कंपेयर करेंगे तो एन लिखो comparing, comparing both the side, क्या करेंगे, कंपेयरिंग बोथ द साइड. जब कंपेयर करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, फटाफट से बताओ मुझे कमेंट करके अगर समझ में आ रहा है। देखो पहला वाला टर्म डायरेक्टली इक्वल टू क्या हो जाएगा, वहां का पहला वाला टर्म, मतलब देखो एन माइनस थ्री सबसे बड़ा वाला है तो यहाँ पे सबसे बड़ा क्या है सिक्स, समझ में आ रहा है। उसके बाद एन माइनस फोर उससे एक छोटा है तो उससे एक छोटा क्या है फाइव, और एन माइनस फाइव सबसे छोटा है तो सबसे छोटा क्या है यहाँ पे फोर। एक एक का डिफरेंस आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो वैसे करके यहाँ पर ले लेना। तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे थ्री इधर जाएगा तो six plus three that is equals to nine. कितना इजी क्वेश्चन था, देखो इस तरीके क्वेश्चन हम लोगों ने वहां पे सॉल्व किया हुआ है, ठीक है। आगे बढ़े फटाफट से। अभी यहाँ पर देखो find the m and n if m plus n p two is equals to fifty six and m minus n p two is equals to twelve. थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है लेकिन मस्त क्वेश्चन है, देखो इसको समझते हैं। सबसे पहले हमको क्या दिया हुआ है, m plus n p two दिया हुआ है, कितना दिया फिफ्टी सिक्स, तो इसको मैं वन डाल के रखता हूं। अब देखो सबसे पहले मैं लिखूंगा एन पी आर का फॉर्मूला क्या होता है, n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल। फॉर्मूला जितनी बार आप लिखेंगे उतनी बार आपको याद होता चल जाएगा। तो इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, इसमें अप्लाई करेंगे। तो एन की जगह पे क्या है m प्लस एन, यहाँ पे क्या आ जाएगा पी, और आर की जगह पे क्या है यहाँ पे टू है, क्या है यहाँ पे आर की जगह पे टू, तो यहाँ पे आर की जगह पे टू लिखता हूं। उसके बाद क्या हो जाएगा n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल, दैट मीन्स ये क्या हो जाएगा मेरा m plus n, m plus n का factorial upon m plus n, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस आर, आर की जगह पे क्या है टू का फैक्टोरियल। इतना क्लियर हो गया। और साथ ही साथ ये किसको इक्वल है, ये इक्वल है 56 को, तो ये इक्वल हो जाएगा 56 को। समझ में आया मैंने क्या किया, इसको मैंने सबसे पहले ऐसा लिखा और वो डायरेक्टली किसको इक्वल हो जा रहा है 56 को। इतना क्लियर हो गया। देखो फिर से समझो, m प्लस एन की कहां पर रिप्लेस करेंगे, m प्लस एन किसके साथ, n के साथ रिप्लेस करेंगे। तो n हटा m प्लस एन डाला, n हटा m प्लस एन डाला, यहां से n हटा m प्लस एन डाला, r हटा यहाँ पे टू डाल दे। क्लियर हो गया इतना। अब हम लोग नीचे वाले को अगर एक्सपांड करेंगे तो m minus m plus n minus three, m plus n minus four, ऐसे एक्सपांड होता चलेगा, बहुत लंबा हो जाएगा। इस केस में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सिंपली हम लोग ऐसे लिखेंगे m plus n as it is. Second जो टर्म आएगा वो क्या हो जाएगा, एक नंबर रिड्यूस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक नंबर रिड्यूस, तो m plus n minus one दूसरा हो गया। अब तीसरा लेंगे m plus n minus two का फैक्टोरियल। इसको जरा यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं। यहाँ पे देखो स्पेस थोड़ा सा कम है इस साइड, तो मैं यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ। तो देखो ये क्या हो गया, जो न्यूमरेटर था न्यूमरेटर को हम लोग ने यहाँ पे एक्सपांड किया हुआ, राइट है। देखो न्यूमरेटर को हम लोग ने क्या किया, एक्सपांड कर दिया। आप डिनोमिनेटर को एज इट इज रखेंगे। क्यों ऐसा रखेंगे, देखो।
यहाँ पे ब्रैकेट हटा देते हैं, यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा माइनस टू का फैक्टोरियल। इतना क्लियर है। इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। अब ये कैंसिल, ये कैंसिल, यहाँ पे क्या बच गया m प्लस एन और सेकंड ब्रैकेट में बचा m plus n minus one. अब ये मेरा इक्वेशन बन जाएगा m प्लस एन, उसके बाद m plus n minus one is equals to fifty six. अगर आप इसके अंदर ये मल्टीप्लाई कर देंगे तो थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा। क्या गड़बड़ हो जाएगा, एम स्क्वायर मिल जाएगा, एम एन मिल जाएगा, बहुत सारा गड़बड़ हो जाएगा। देखो यहाँ पर हम लोग को क्या करना है, एम प्लस एन की वैल्यू इसमें से फाइंड आउट करेंगे और एम माइनस एन की वैल्यू इस इक्वेशन में से फाइंड आउट करेंगे, दोनों को सॉल्व करेंगे और हमारा एम और एन की वैल्यू मिल जाएगी। कैसे सॉल्व करेंगे, बाय सब्स्टिट्यूशन या फिर बाय हम लोग का एलिमिनेशन मेथड जो हम लोग ने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा वो उस हिसाब से सॉल्व करेंगे। तो इसको मैंने ऐसे लिख दिया। अब यहाँ पे क्या करूंगा, लेट एम प्लस एन को क्या ले लेता हूँ, टी ले लेता हूँ। क्या ले लेता हूँ, टी, ठीक है। तो यहाँ पे टी आ जाएगा, यहाँ पे टी माइनस वन हो जाएगा इक्वल टू फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स आ जाएगा तो क्या हो जाएगा t square minus t, minus t इस साइड आएगा माइनस फिफ्टी सिक्स हो जाएगा इक्वल टू जीरो। हम लोग क्या करेंगे, फिफ्टी सिक्स को दो टर्म में तोड़ेंगे। पहला क्या होगा माइनस, दूसरा minus minus plus, minus plus क्या होगा माइनस। सब्सट्रैक्ट करने पे हमें क्या मिलना चाहिए, माइनस वन मिलना चाहिए। देखो यहाँ पे माइनस वन मिलना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पे हमें फिफ्टी सिक्स मिलना चाहिए विद नेगेटिव साइन। तो हमारे पास दो नंबर कौन से हो जाएंगे, देखो मेरे पास एक ही नंबर मुझे समझ में आ रहा है, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स। तो यहाँ पे <clears throat> पहला जो टर्म होगा वो होगा माइनस एट टी, दूसरा टर्म होगा जो होगा सेवन टी, उसके बाद minus fifty six equal to zero, right है। ये सब सारी चीजें इजी इजी है। टी यहाँ पे टी माइनस एट और यहाँ पे आ जाएगा हमारा seven common t minus eight, इतना क्लियर हो गया, ओके। उसके बाद क्या करेंगे, एट टी माइनस एट को कॉमन, टी माइनस एट को कॉमन, यहाँ पे क्या बचेगा, पहला टर्म बचेगा टी और यहाँ पे प्लस सेवन बच जाएगा। दोनों में से देखो हम लोगों ने टी माइनस एट और टी माइनस एट को क्या निकाला, कॉमन निकाल लिया, इक्वल टू जीरो। अब t minus eight equal to zero और दूसरा क्या हो जाएगा t plus seven equal to zero. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे t equal to eight and t equal to what, t equal to minus seven, ठीक है। अब t की वैल्यू क्या है, m प्लस एन, तो m प्लस एन क्या हो जाएगा एट और दूसरा m प्लस एन क्या हो जाएगा माइनस सेवन। तो देखो इसमें से कौन सी वैल्यू वैलिड है, दोनों में से कौन सी वैल्यू वैलिड है, दोनों भी दो ही वैल्यू आ गई ना हमारी। तो देखो मैं यहाँ पर अगर m प्लस एन की जगह माइनस सेवन पुट करता हूँ यहाँ पे, तो जब माइनस सेवन डालूंगा तो मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है नेगेटिव नंबर का हमारा फैक्टोरियल एग्जिस्ट नहीं करता है, नेगेटिव नंबर का हमारा फैक्टोरियल एग्जिस्ट नहीं करता। तो इस केस में क्या आएगा, m plus n which is not equal to minus seven. याद है कि नहीं याद है, मैंने पहले ही वीडियो बताया था, ये सेकंड सेकंड वीडियो में बताया था। नेगेटिव नंबर का आ, हमेशा हमारा जो नेचुरल नंबर रहते हैं उसके ही फैक्टोरियल, नेचुरल नंबर और जीरो मतलब हमारे जो होल नंबर्स हैं उसके ही फैक्टोरियल एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। अब यहां पर आ गया हमारा m plus n is equal to eight. Second condition को हम लोग करेंगे m minus n p two, क्या आ जाएगा m माइनस एन को p two, m minus n p two equal to what twelve. इसको ले लिया फटाफट से, तो m minus n p two को क्या लिया हम लोग ट्वेल्व। अब इसको सब सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, same to same same formula apply करना है। तो पहला m माइनस एन का फैक्टोरियल अपॉन क्या आ जाएगा m minus n as it is minus, उसके बाद क्या यहाँ पे टू है, क्या है तो टू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टू का फैक्टोरियल, सेम टू सेम जैसे पहले किया वैसे ही करना है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा एक्सपांड करेंगे तो m minus n minus one, m minus n minus one, उसके बाद m minus n माइनस टू इसका factorial whole divided by m minus n minus two का फैक्टोरियल। देखो कितना अच्छे से एक्सपांड करें हम लोग, फटाफट से सॉल्व भी कर ले रहे हैं, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, हम लोग को यहाँ पे m minus ये कैंसिल मिलेगा, यहाँ पर क्या बच जाएगा m minus n multiply by m minus n minus one equal to twelve. अब क्या करूँ, लेट जहाँ पे हम लोग ने वहाँ पे टी लिया था, यहाँ पे कुछ और ले लो, यहाँ पे ले लेते हैं हम लोग क्यू, क्यू ले लो, पी ले लो, कुछ भी ले लो। तो एम माइनस एन को हम लोग पी ले लेते हैं, लेट यहाँ पे लिख दो लेट पी, पहले से पी नहीं लिखते, पी परम्यूटेशन स्टैंड कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग कुछ और लिखते हैं, बी लिखते हैं, चलो बी लिख दिया। अब ये क्या हो जाएगा, b multiply by b minus one equal to twelve. तो ये क्या हो जाएगा, सिंपल सा बी इंटू बी का हो जाएगा बी स्क्वायर माइनस बी और ट्वेल्व इस साइड जाएगा तो minus twelve equal to zero. तो पहला टर्म जो हमारा आएगा देखो फटाफट से ट्वेल्व को वैसे लिखा, यहाँ पे क्या जाएगा पहला टर्म हमारा माइनस, दूसरा टर्म माइनस माइनस प्लस, और प्लस माइनस प्लस क्या होता है माइनस, ठीक है। अब देखो दो टर्म्स हमको कैसे मिलेंगे, पहला टर्म हम लोग को सबसे पहले दोनों का डिफरेंस कितना होना चाहिए माइनस वन, और दोनों को मल्टीप्लाई करो तो माइनस ट्वेल्व। तो मेरे को एक ही नंबर वो समझ में रहो गया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो पहला नंबर आएगा मेरा माइनस फोर बी और दूसरा आएगा मेरा प्लस थ्री बी आ जाएगा और minus twelve equal to zero. B common निकालेंगे तो बी माइनस फोर, इधर पे थ्री कॉमन निकालेंगे तो बी माइनस फोर, दो हम लोग को जो मिलेंगे b minus four multiply by b plus three. बहुत लेंदी कर रहा हूँ लेकिन आपको पहला दूसरा क्वेश्चन थोड़ा अच्छे से समझाना जरूरी है। तो b इक्वल टू क्या मिल जाएगा फोर एंड b equal to क्या मिल जाएगा minus three. Same to same m minus n क्या हो जाएगा फोर और यहाँ पे m minus N क्या हो जाएगा माइनस थ्री, ठीक है। इतना समझ में आ गया। लेकिन m minus n minus three हो सकता है क्या, नहीं, क्योंकि इसमें डालेंगे जब जब यहाँ पे m minus n factorial निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा नेगेटिव नंबर का फैक्टोरियल, और नेगेटिव नंबर का फैक्टोरियल एग्जिस्ट नहीं करता। देयरफॉर m minus N कितना हो जाएगा, m minus n equal to four. इसको डाल देते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड, इसको डाल देते हैं, इसको डालते हैं वन, इसको डाल देते हैं हम लोग सेकंड। तो देखो हमारे पास दो इक्वेशन है, दोनों इक्वेशन को ऐड करते हैं, एडिंग वन एंड टू। तो m plus n equal to eight और m minus n equal to four, दोनों को ऐड किया तो ये क्या हो जाएगा twelve is equals to two m, ठीक है। M की वैल्यू कितनी मिल गई सिक्स, एम सिक्स मिल गया। कोई भी एक इक्वेशन में पुट कर दो, पुटिंग इन टू, किसमें पुट करेंगे पुटिंग इन टू, टू में पुट कर दो तो वहां पर क्या है हमारा m plus n is equals to eight, तो six plus n is equals to eight and n is equals to what eight minus six that is equals to two. इस तरीके से हमको m और n की वैल्यू मिल गई, ठीक है। इजी है दोस्तों, कितना इजी क्वेश्चन था, बस आपको समझ में आना चाहिए कि यहाँ पर हम लोग को क्या सब्स्टिट्यूट करना है। तो ये अगर सब्स्टिट्यूशन जो हम लोग को समझ में आ गया ना, जैसे यहाँ पे टी पुट किया और बी पुट किया, तो ये क्वेश्चन आसानी से आपके लिए सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। समझे इस क्वेश्चन को नहीं समझ में तो रिवाइंड करके बहुत अच्छे तरीके से मैंने समझाया, उसको वापस से देखे, फिर भी नहीं समझ में आया तो एक दो, एक दो बार सॉल्व करके देखे, आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते फटाफट से, find r if twelve p upon sorry twelve p r minus two is to eleven p r minus one is equal to thirteen is to three is to fourteen. तो बहुत इजी क्वेश्चन है ये भी। सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया उसको एज इट इज लिख दो, twelve p r minus two is to eleven p R minus one is equals to three is to fourteen. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है twelve P R minus two divided by is to का मतलब ये होता है eleven P R minus one equal to क्या हो जाएगा थ्री अपॉन फोर्टीन। अब इसको एक्सपांड कर देते तो क्या हो जाएगा एन फैक्टोरियल यानी कि twelve factorial upon upon n minus r factorial यानी कि twelve minus r minus two का फैक्टोरियल, ठीक है। यहाँ पर क्या आ जाएगा डिवाइडेड बाय इलेवन का फैक्टोरियल, ओके, और यहाँ पर क्या आ जाएगा एन माइनस मतलब eleven minus r minus one का फैक्टोरियल। अब यहाँ पर आप लोगों को एक चीज समझ में आनी चाहिए, अगर वो समझ में आ गई तो आपका एकदम करेक्ट, अदरवाइज सब कुछ रॉन्ग हो जाएगा। देखो यहाँ पर ना हम लोग ने एक चीज मिस की क्या, क्योंकि देखो ये पहले से माइनस में है तो यहाँ पे एक ब्रैकेट अपने को इंसर्ट करना पड़ेगा, समझ में आया कि नहीं आया। सिमिलरली यहाँ पर एक ब्रैकेट इंसर्ट करना पड़ेगा, जब क्यों, क्योंकि इसके ब्रैकेट के बाहर क्या माइनस है। अगर ये आपको समझ में आ गया तो एकदम परफेक्ट, अदरवाइज आपका रॉन्ग होने के चांसेस है। तो जब माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस आर प्लस टू हो जाएगा। करते हैं अभी क्वेश्चन में, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू एल का फैक्टोरियल एज it is लिखते हैं, ये क्या जाएगा twelve minus r plus two उसका फैक्टोरियल, ठीक है। और ये ऊपर हो जाएगा तो मल्टीप्लाई ऊपर, ये क्या हो जाएगा इलेवन नीचे आ जाएगा, इलेवन का फैक्टोरियल, और ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, फटाफट समझो इसको, क्या हो जाएगा eleven minus r plus one का फैक्टोरियल, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा थर्टी थ्री अपॉन फोर्टीन। अब ट्वेल्व फैक्टोरियल को अपन ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय वन लिख सकते, ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय इलेवन का फैक्टोरियल लिख सकते हैं। ऐसा क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि नीचे वाला कैंसिल कर देगा। और ट्वेल्व माइनस, देखो ये क्या है ट्वेल्व और ये कितना है टू, ट्वेल्व प्लस टू कितना हो जाएगा फोर्टीन। इतना मत करो, दो मिनट के लिए उसको वैसे ही रखते हैं। Twelve minus r plus two उसको वैसे ही रखते हैं। इसका जब हम लोग एक टर्म रिड्यूस करेंगे तो क्या हो जाएगा twelve minus r plus one का फैक्टोरियल। ऐसा क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे ओके, यहाँ पर एक चीज कर देते हैं, चलो ये थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, नहीं तो इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं, अदरवाइज थोड़ा सा गड़बड़ होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो अभी देखो ट्वेल्व प्लस टू कितना हो जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन माइनस आर का फैक्टोरियल, उसके बाद मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे क्या है इलेवन प्लस वन कितना हो जाएगा ट्वेल्व का, ट्वेल्व माइनस आर का फैक्टोरियल, ठीक है। अब उसके बाद नीचे क्या आ जाएगा इलेवन का फैक्टोरियल, और यहाँ पे क्या बच गया हमारा थ्री अपॉइंट फोर्टीन। देखो eleven factorial eleven factorial cancel, यहाँ पे क्या बच गया ट्वेल्व, वहाँ पे बच गया थ्री अपॉइंट फोर्टीन। आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, सिंपल सा है। फोर्टीन माइनस आर कितना हो जाएगा फोर्टीन माइनस आर, इसको मैं रिड्यूस करता चला जाऊंगा तो पहला टर्म होगा fourteen minus r as it is, दूसरा होगा थर्टीन माइनस आर, उसके बाद तीसरा होगा ट्वेल्व माइनस आर का फैक्टोरियल। एक एक टर्म रिड्यूस होते जा रहा है। आप लोगों ने ये सम पहले भी इस तरीके का सम सॉल्व किया है दोस्तों, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। ओके, थ्री अपॉइंट फोर्टीन। अब ये दोनों क्या हो गए कैंसिल। अब यहाँ पे क्या बचेगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, राइट है, बराबर है कि गलत है? ओके, अब मैं क्या करूंगा फोर्टीन को उधर लिखेंगे तो four multiply by fourteen is equals to fourteen minus r multiply by thirteen minus r. अब क्या करना है, तो इसको सीधा कर दो, fourteen minus r multiply by thirteen minus r अब देखो आर की वैल्यू मान लो मैं सिक्स लेता हूँ, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आर की वैल्यू मैं अगर सिक्स लेता हूँ तो सिक्स जब इसमें से माइनस करेंगे तो कितना होगा, फोर्टीन में सिक्स जाएगा तो बचेगा एट, और इसमें से सिक्स माइनस करेंगे तो कितना बचेगा सेवन। एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है, अब मेरे को पता नहीं आंसर क्या है, तो सिक्स लिया, एट और सेवन बच गया। देखो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है वन, लेकिन यहाँ पर हमारे जो नंबर है उनके बीच का डिफरेंस जो है ना यहाँ पे ये कितना है, बहुत ज्यादा है। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, फोर्टीन जो है इसको मैं थोड़ा तोड़ता हूँ, कैसे तोड़ूंगा देखो सेवन मल्टीप्लाई बाय टू लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ टू मल्टीप्लाई बाय सेवन, और पहला नंबर को बना देता हूँ एट इंटू सेवन। अब देखो दोनों के बीच का डिफरेंस भी क्या हो गया, वन वन का आ गया, ये दोनों के बीच का भी डिफरेंस वन वन का है, थर्टीन, देखो फोर्टीन माइनस आर और थर्टीन माइनस आर के बीच का भी एक डिफरेंस वन वन का है, और इसके बीच का भी डिफरेंस वन वन का है। That means fourteen by comparing both the side, by comparing both the side, both the side that means क्या हो जाएगा fourteen minus r is equals to eight, और एट आर उस साइड जाएगा एट इस साइड जाएगा, तो fourteen minus eight is equals to r, और इंप्लाइज आर इक्वल टू क्या मिल जाएगा मुझको सिक्स मिल जाएगा, ठीक है। इस तरीके से मैंने आर की वैल्यू फाइंड आउट कर ली। क्वेश्चन में क्या बोला था, find the value of r. Easy question था, बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन था, आपको बस समझना यहाँ पे एडजस्टमेंट कैसे किस तरीके से करूँ, कैंसिलेशन किस तरीके से करूँ, और आपका आंसर आपके सामने है दोस्तों। चलो बड़े फटाफट से आगे वाले क्वेश्चन पे, यहाँ पे क्या बोला, show that n plus one first bracket के अंदर और सेकंड ब्रैकेट के अंदर क्या n P R is equals to n minus r plus one, और उसके बाद सेकंड ब्रैकेट में n plus one P R, इसको हम लोग को दोनों क्या करना है, इक्वल प्रूफ करना है। तो सबसे पहले एल एच एस ले लेते हैं। एल एच एस क्या हमारे पास, L H S is equals to n plus one multiply by n P R, ठीक है। अब एन प्लस वन को मैं फिलहाल वैसे ही रखता हूँ। एन पी आर क्या होता है, n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल, ठीक है, इतना क्लियर है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अब देखो आपको पता है एन फैक्टोरियल, अगर मैं ऐसे चाहूं, मेरे पास एक नंबर है, मान लो मेरे पास एक नंबर है एन, तो उसके बाद नंबर अगर फैक्टोरियल है उसका बाद नंबर क्या आएगा, n into n minus one का फैक्टोरियल। इतना क्लियर हो गया, समझ में आ रहा है। उसके बाद नंबर एक कम हो जाता है। सिमिलरली मान लो मेरे पास एन प्लस वन का फैक्टोरियल है, उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ n plus one multiply by n का फैक्टोरियल। तो यहाँ पर देखो n plus one multiply by n का फैक्टोरियल है हमारे पास, तो मतलब वो सिंपली किसमें रिप्लेस हो जाएगा, एन प्लस वन के फैक्टोरियल में। मैंने आपको ये चीज बताई हुई है, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि कुछ बच्चे अभी नए नए इधर पर ज्वाइन हुए रहेंगे इस वीडियो के लिए, तो फटाफट से इसको समझ लेना। समझ में आया क्वेश्चन, बहुत ही मस्त तरीके से मैंने इसको बता दिया आपको क्या आ गया, इस तरीके से आपका ये एल एच एस आ गया। सिमिलरली हम लोग लिखेंगे R H S, R H S में क्या हमारे पास n minus r plus one और ब्रैकेट इधर पे क्लोज। सिमिलरली यहाँ पे क्या है हमारे पास n plus one P R. अब इसको करेंगे हम लोग एक्सपांड, तो ये क्या हो जाएगा n minus r plus one, उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा देखो फटाफट से एन प्लस वन का फैक्टोरियल अपॉन, देखो n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल, यहाँ पे क्या आ जाएगा n plus one एज इट इज, मतलब ये एन हो गया, माइनस आर उसका फैक्टोरियल। अब क्या करेंगे दोस्तों, फटाफट से समझो, फटाफट से मुझे बताओ क्या होगा। देखो माइनस आर इस साइड हो जाएगा, वो प्लस वन इस साइड ले लेते हैं, तो सिंपल से रिप्लेस होकर कैसा हो जाएगा आर एच एस, देखो फटाफट से आ, यहाँ पे आएगा n minus r plus one as it is, यहाँ पे आ जाएगा एन प्लस वन का फैक्टोरियल, नीचे क्या आएगा, एक टर्म रिड्यूस करना है तो n plus one minus r, उसके बाद n plus one minus r minus one का फैक्टोरियल, ठीक है। तो इसको थोड़ा अरेंजमेंट करते हैं, तो n minus r plus one as it is, यहाँ पे क्या हो जाएगा एन प्लस वन का फैक्टोरियल, और इसको थोड़ा सा शफल कर दो तो n plus minus r plus one बन जाएगा, और इसको करेंगे वन अपॉन, देखो ये क्या बच जाएगा one minus one plus one zero हो गया, यहाँ पे क्या बच जाएगा एन माइनस आर का फैक्टोरियल। ये टर्म ये टर्म गेट कैंसिल, देखो एग्जैक्टली सेम है, तो एन प्लस वन का factorial upon n minus r का फैक्टोरियल। कितना इजी क्वेश्चन है, देखो ये हमारा आरएचएस है। अब देखो एलएचएस और आरएचएस दोनों सेम टू सेम दिख रहा है क्या, yes, therefore LHS equals to RHS, और जो क्वेश्चन में गिवन है ना इसको उठा के वापस लिख देना है। तो क्या दिया हुआ है एन प्लस वन, उसके बाद n P r which is equals to n minus r plus one, और यहाँ पे सेकेंड ब्रैकेट में क्या हो जाएगा n plus one P R. इस तरीके से हम लोग को हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, ठीक है। बहुत इजी तरीके से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। आगे बढ़ते हैं फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे हाउ मेनी, अरे वाह बहुत मस्त क्वेश्चन मिला है मुझे अभी, फटाफट से देखते हैं। How many four letter word can be form using letter in the word Madhuri. Madhuri का नाम यहाँ पे आ चुका है। चलो फटाफट से अगर कोई माधुरी देख रही है फटाफट कमेंट कमेंट करके बता दो कि आप भी देख रहे हो। तो यहाँ पर आपका नाम का जिक्र किया हुआ है माधुरी। तो माधुरी वर्ड में कितने सबसे पहले लेटर है वो गिनते हैं, इसमें कितने लेटर्स है, लेटर्स टोटल है हमारे पास, टोटल लेटर्स कितने, one two three four five six seven, तो सेवन लेटर्स है, ठीक है। अब सबसे पहले क्या बोला हुआ है, लेटर्स कैन बी रिपीटेड. हम लोग को इसको अरेंज इस तरीके से करना है कि लेटर को हम लोग रिपीट कर सकते हैं। दैट मींस अगर मैंने पहला लेटर एम सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करते तो पहले देखो सेवन प्लेसेस है, one two three four five six seven places है। तो पहला लेटर अगर मैंने एम चूज किया तो सेकंड लेटर पे भी एम आ सकता है, थर्ड पे भी एम, फोर्थ पे भी एम, फिफ्थ पे भी एम, सिक्स्थ पे भी एम और सेवन पे भी एम। अदरवाइज अगर मुझे सेकंड लेटर पे एम नहीं ले, मेरे को सेकंड पे भी एम लेना है, थर्ड पे भी एम लेना है, फोर्थ पे भी एम लेना है, सिक्स्थ पे भी एम लेना है, सेवन पे भी एम लेना है और एट पे मुझे एम नहीं लेना है तो वो भी अलाउड है। अब सिमिलरली एम लेना है, एम लेना है, एम लेना है, एम लेना है, एम लेना है और यहाँ पे मुझे ए और ए लेना है, तो ऐसे मैं कब तक लिखते बैठूंगा। तो इस केस में हम लोग अपना दिमाग इस्तेमाल करेंगे और लिखते ना बैठेंगे, यहाँ पे हम लोग थोड़ा समझेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। मान लो पहले पहले लेटर पे आ गया एम, ठीक है, विदाउट रिपीटेशन बोला कि विद रिपीटेशन बोला है, रिपीटेशन अलाउड बोला हुआ है। रिपीटेशन अलाउड है तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले मान लो एम आ गया तो दूसरे पे भी एम आएगा, तीसरे पे भी एम आएगा, चौथे पे भी एम आएगा, पांचवें पे भी एम आएगा, छठवें पे भी एम आएगा और सातवें पे भी एम आएगा।
इतना क्लियर हो गया। अब कैसे करेंगे इसको, देखो इसको सिंपली देखो, पहले लेटर पे एम आ गया, अब एम, अभी मान लो पहला एम समझ लिया, अब दूसरा समझते हैं इसके साथ ए के साथ, फिर डी के साथ, फिर एच के साथ, ऐसे रिपीट होंगे। लेकिन देखो इस, इसकी पॉसिबिलिटीज क्या है उसको समझते हैं। पहले पोजीशन की, पहले पोजीशन में मेरा एम से लेकर आई तक सारे के सारे लेटर्स आ सकते हैं, तो यहाँ पर जो लेटर्स आएंगे सातों के साथ आ सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे सेकंड पे क्या आ जाएंगे, उसमें भी सातों के साथ, क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है। हमने पहला लेटर जो सिलेक्ट किया वापस से इस पे आ सकता है, तो सातों के सातों लेटर अभी वापस से हमारे पास बचे हुए हैं। थर्ड पे भी सेवन के सेवन आ सकते हैं, क्योंकि हम लोग ने जो पहला और दूसरा लेटर सिलेक्ट किया है वापस से हमने बॉक्स में डाला और वापस से उसमें ढूंढ रहे हैं, तो सातों के सातों लेटर इस पे भी अलाउड है, इस पे भी सात, इस पे भी सात, इस पे भी सात, इस पे भी सात, इस तरीके से हम लोग अरेंज कर सकते हैं। तो टोटल आंसर हमारा क्या आ जाएगा, सेवन रेस टू सेवन। चाहिए तो आप इसको मल्टीप्लाई करके भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ तक भी आपका आंसर अलाउड है, ठीक है। Seven raise to seven is the answer, क्योंकि सेवन सेवन टाइम्स रिपीट हो रहा है, ठीक है। क्लियर होगा कि नहीं होगा, क्योंकि सेवन पोजिशन है और सेवन लेटर्स है। आगे बढ़े फटाफट से बी। अब क्या बोला है, रिपीटेशन नॉट अलाउड। क्या बोला हुआ है, रिपीटेशन नॉट अलाउड। तो इस केस में हमारे पास कितने लेटर हैं, सेवन लेटर है, और हर एक पोजीशन पे हमको एक ही लेटर सिलेक्ट करना है। देखो हमारे पास कितने पोजीशन है, one two three four five six seven, seven letters हैं। तो मान लो पहला जो पोजीशन है उस पर कितने पॉसिबिलिटीज हैं लेटर की, सातों के साथ आ सकते हैं, एम भी आ सकते हैं, ए भी आ सकता है, एच भी आ सकते हैं, यू आर आई, सारे के सारे लेटर आ सकते हैं। मान लो इसमें से कोई भी एक लेटर सिलेक्ट कर लिया मैंने, मान लो यहाँ पे मेरा डी आ गया, तो एक लेटर आ गया, इसमें कितनी पॉसिबिलिटी, सेवन की पॉसिबिलिटी है। अब एक लेटर सिलेक्ट कर दिया, कितने लेटर बच के, रिपीटेशन अलाउड नहीं है यहाँ पे, देखो रिपीटेशन अलाउड ही नहीं है। तो उस केस में क्या होगा, डी सिलेक्ट कर लिया, अब बचे कितने, one two three four five six. अब इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटी है, सिक्स, इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटीज है, फाइव, इसके लिए फोर, इसके लिए थ्री, इसके लिए कितनी है, टू, और ला, लास्ट वाले कितने हैं, वन। तो इसको इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं और अदरवाइज हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं। देखो हम लोग परम्यूटेशन पढ़ रहे हैं ना, एन पी आर वाले टर्म से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, जहाँ पे एन हमारा क्या है, सेवन लेटर्स है, और उसमें से अपन कितने लेटर सिलेक्ट कर रहे हैं, सेवन के सेवन लेटर सिलेक्ट करके उसको अरेंज कर रहे हैं। सेवन के सेवन लेटर अरेंजमेंट करें ना, अभी जस्ट मैंने आपको दिखाया था किस तरीके से अरेंजमेंट होता है, तो उसको सिलेक्ट करके हम लोग अरेंज कर रहे हैं। तो आर की वैल्यू यहाँ पर क्या है हमारे पास, सेवन है, तो यहाँ पर आर की वैल्यू सेवन लिखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। फॉर्मूला क्या होता है, N factorial upon N minus R factorial, right है। एन की वैल्यू कितनी है हमारे पास, सेवन है, कितनी है, सेवन, तो seven factorial upon seven minus seven का फैक्टोरियल, ओके। उसके बाद क्या जाएगा, सेवन का फैक्टोरियल, सेवन फैक्टोरियल, और सेवन माइनस सेवन कितना, जीरो, जीरो फैक्टोरियल कितना, वन का factorial, that is equals to one, तो seven upon one seven factorial हो जाएगा। याद रखना कभी भी सेम नंबर का फैक्टोरियल विद सेम नंबर रहेगा ना, एन पी एन होगा या सेम टू सेम दिखेगा, तो वहां पे सिंपल से एन फैक्टोरियल आ जाता है। ये एक रूल है या एक बोल दो कि एक प्रॉपर्टी है इसकी। तो ये सेवन फैक्टोरियल आ गया। अब सेवन फैक्टोरियल कैसे निकलेगा, seven into six into five into four into three into two into one, तो one into two two, two into three six, six into four twenty four, twenty four into five one twenty, one twenty into six seven twenty, और सेवन ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय कितना करेंगे, सेवन करेंगे, तो seven zero zero zero, seven two zero fourteen one, यहाँ पे सेवन सेवन ज़ीरो फोर्टीन वन फिफ्टी, तो five zero four zero is our answer. कितना इजीली आ गया हमारा आंसर देखो इस, ठीक है। अब इसको भी आप इसी इसी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, seven multiply by seven multiply by seven multiply by seven, seven times, तो इसका भी आंसर आपके सामने। अदरवाइज इतना भी सोचेंगे तो आपका आंसर करेक्ट करेक्ट है, रॉन्ग नहीं है, ठीक है।
आगे बढ़े बढ़े फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पे, determine the number of arrangement of the letter of a word algorithm. Algorithm करके एक वर्ड है जिसको हम लोग को अरेंज करना है, ठीक है। अब किस तरीके से अरेंज करना है, सबसे पहला जो क्वेश्चन है इसमें वोवेल्स आर ऑलवेज टुगेदर। अब क्या करें, वोवेल्स को हमेशा हम लोग क्या करना है, साथ में रखना है। किसमें रखना है, साथ में। तो उस केस में हमारा क्या होगा दोस्तों, वोवेल्स को हमेशा हम लोग जब साथ में रखेंगे तो देखो यहाँ पर हमारे पास वोवेल्स कितने पहले वो काउंट करते हैं। तो सर सबसे पहला ए मेरा एक वोवेल है, उसके बाद ओ मेरा एक वोवेल है, उसके बाद आई मेरा एक वोवेल। तो वोवेल्स कितने मेरे पास, थ्री है। वोवेल्स कितने मेरे पास, थ्री है। उसके बाद मेरे पास एल, अभी कॉन्सोनेंट भी, तो कॉन्सोनेंट को मैं सी से डिनोट करता हूँ। यहाँ पे कॉन्सोनेंट मेरे पास कितने हैं, देखो कॉन्सोनेंट यहाँ पे मेरे पास कितने हैं, वन। अब देखो टोटल नंबर लेटर्स है मेरे पास, टोटल लेटर्स कितने मेरे पास, नाइन है। कितने हैं, नाइन। तो टोटल लेटर्स मेरे पास कितने, नाइन। तो पहले नाइन लिख देता हूँ। लेटर्स टोटल कितने हैं मेरे पास, नाइन। अब वोवेल्स तीन हो गए, कॉन्सोनेंट कितने हो जाएंगे, conso N A N T S, consonants कितने हो जाएंगे, कॉन्सोनेंट्स कितने हो जाएंगे मेरे पास, सिक्स हो जाएंगे। इतना क्लियर हो गया? अब ये सारी चीजें आपको क्लियर हो गई, इसमें कोई डाउट नहीं ना? ओके। अब क्या बोला, वोवेल्स आर टुगेदर। अब ऐसा क्वेश्चन कभी भी आएगा ना तो इस क्वेश्चन में क्या करने का, वोवेल्स आर टुगेदर बोल दिया, मतलब मेरे पास वोवेल कौन कौन से, सबसे पहले वो लिख दिया ए आई और ओ है, तीन है, ए आई और ओ, तीन मेरे पास वोवेल्स है, बचे हुए सारे के सारे कॉन्सोनेंट है। अब तीनों को हम लोग को क्या करना है, एक ग्रुप बना देना, मतलब तीनों के तीनों एक साथ में बैठे हुए हैं, ठीक है। तीनों के तीनों एक साथ है, कैसे बैठे हुए हमने बाद में समझने के पहले मान लो तीनों के तीनों एक ग्रुप बने हुए हैं, तो इसको हम लोग टोटल मिला के एक लेटर पकड़ लेंगे। मान लो कोई भी एक लेटर मान लो एक्स पकड़ लेते हैं, तो ये एक पूरा एक लेटर बन गया एक्स, और बाकी के बाकी लेटर एज इट इज रखते हैं। तो मेरे पास कितने लेटर बच जाएंगे अभी देखो सेवन, अभी देखो कितने कॉन्सोनेंट, सिक्स कॉन्सोनेंट, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, और जो लास्ट लेटर जो बच गया जो मैंने इन दोनों कंबाइन करके पकड़ा हुआ है वो क्या है, एक्स। तीनों को तीनों साथ करेंगे। अब कितने लेटर मेरे पास बन गए, one two three four five six seven, ठीक है। अब सेवन लेटर को मैं साथ में पकड़ के फिर उसके बाद सॉल्व करूंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर सारी चीजें हम लोग लिखते हैं। पहला हमको क्या बोला, vowels are together. When vowels are together लिखो, व्हेन वोवेल्स आर टुगेदर, जब ऐसे टुगेदर रहेंगे उसके केस में हम लोग क्या करेंगे, consider, considering, considering, considering A I O as single letter X, ठीक है। तो अब हमारे पास टोटल लेटर्स कितने हो गए, total letters now, now we have total letters, total letters कितने हो गए हमारे पास, पहले थे अपने पास नौ थे, अभी नौ में से तीन चले गए, अभी छह कॉन्सोनेंट बच गए। अब इसको हम लोगों ने एक पकड़ा हुआ है, छह प्लस एक सात लेटर्स हो गए, राइट है। अब सातों के सात लेटर को हम लोग अभी घुमाएंगे एक चेयर से हर पोजीशन पे, one two three four five six seven, seven position पे घुमाएंगे सातों लेटर को, तो कैसा आएगा हमारा एन पी आर का फॉर्मूला आएगा, एन पी आर, वो क्या होता है N factorial upon N minus R का फैक्टोरियल, ठीक है। हर बार अभी फॉर्मूला लिखते नहीं बैठना, डायरेक्ट स्टार्ट करेंगे। सेवन पी अब सेवन लेटर में सेवन के सेवन लेटर सिलेक्ट करके हमको घुमाना है, और वो क्या होता है सिंपल से सेवन का फैक्टोरियल हो जाता है। सेवन का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा, seven into six into five into four into three into two into one होता है, राइट है। इसका हम लोग ने जस्ट निकाला क्या होता है, five zero and four, five zero four zero होता है, ठीक है। अब सिमिलरली हम लोग ने अभी हम लोग क्या समझने सेवन को तो हम लोग ने घुमा दिया, ये कर दिया, लेकिन अब यहाँ पे ए आई ओ ये तीनों भी अगर समझ लो मैंने इस इस जगह पर डाला हुआ है, तो ये तीनों भी अपने आप में पोजीशन एक्सचेंज कर सकते हैं नहीं कर सकते। पहला मान लो ए आगे आ गया, आई दूसरा, ओ इधर पे दूसरा, ये दोनों ने पोजीशन अरेंज कर लिया, और तीसरा सॉरी ये दोनों का पोजीशन अरेंज अरेंजमेंट मतलब कि दोनों ने अपने एक्सचेंज कर लिया। अब एक्सचेंज कर लिया मान लो, फिर इसके बाद इन दोनों ने पोजीशन एक्सचेंज कर लिया। इस तरीके से हम लोग कितने टाइम पोजीशन एक्सचेंज करते हैं वो समझेंगे। तो देखो हमारे पास यहाँ पे कितने वोवेल्स है, थ्री वोवेल्स है। नाउ थ्री वोवेल्स कैन, इस चीज को आप लोग समझ लो, थ्री वोवेल्स जो है ना हमारे पास, वो लोग है ना आपस में भी पोजीशन अरेंज इधर से इधर कर सकते हैं। मतलब पहले मान लो ए आ गया, दूसरा ओ, तीसरा आई, बाद में ए लास्ट में चला गया, ओ पहला आ गया, आई सेकंड में आ गया। इस तरीके से हम लोग रोटेशन लेंगे और फिर बाद में शफल करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग कितने तरीके से इसको अरेंज कर सकते हैं। Three vowels can be arrange, can be arranged तो लिखना है इसमें, लेकिन इस पहले क्वेश्चन में लिख के पता बाकी क्वेश्चन में आपको लिखना है। अरेंज कितने तरीके से अरेंज कर, थ्री वोवेल्स को अपन कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं दोस्तों, इसको समझो। Three vowels can be arrange in three factorial ways, मतलब थ्री पी थ्री वेज, ठीक है। वो क्या हो जाएगा, थ्री फैक्टोरियल वेज। अब थ्री फैक्टोरियल मतलब क्या हो जाएगा, three into two ways, three into two into one that is equals to six हो जाएगा। सिक्स वेज से अपन इस थ्री वोवेल्स को अरेंज कर सकते हैं। Now now total number of arrangement क्या जाएगा, now total number of arrangement, मतलब टोटल नंबर ऑफ अरेंजमेंट क्या हो जाएंगे, वो हो जाएंगे हमारे सेवन फैक्टोरियल, यानी कि five zero four zero multiply by six, multiply कर दो six zero zero six four twenty four two यहाँ पे सिक्स फाइव थर्टी, तो three zero two four zero is our answer. देखो कितना इसीलिए हमारा आंसर आ गया थ्री जीरो टू फोर जीरो, ठीक है। क्या आया, थ्री जीरो टू फोर जीरो, ठीक है, इसीलिए आ गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसमें का सेकंड वन है, no two vowels are together. क्या बोला है, दो वोवेल्स टुगेदर होंगे ही नहीं। तो उस केस में क्या होगा, मान लो देखो two no two vowels are together मतलब दो वोवेल्स साथ में नहीं हो सकते, जैसे आई और ओ साथ में नहीं हो सकते। तो इस केस में क्या होगा, मान लो मेरे पास सबसे पहले मैंने कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट लिख दिया है, ठीक है, मेरे पास सी आ गया, सी आ गया, सी आ गया, कितने से कॉन्सोनेंट, छह कॉन्सोनेंट है, तो एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, छह कॉन्सोनेंट लिख दिए। अब देखो इस चीज को समझना, मान लो मेरा पहले ए इधर आ गया, आई इधर आ गया, ओ इधर आ गया, ठीक है, और बाकी बाकी प्लेसेस क्या होंगे, अपने आप ही खाली हो जाएंगे और ये लोग शिफ्ट हो जाएंगे इस तरफ। तो देखो one two three four five six seven eight nine, इस तरीके से हमारे नाइन लेटर अरेंज आएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट केस में क्या होगा, हमारे पास सारी चीजें रहेंगी, लेकिन आप लोग ने जो ए आई और ए है ना उसका पोजीशन एक्सचेंज करना है। अभी ये ना पहले पोजीशन पे ए नहीं रहेगा, पहले इधर सेकंड पोजीशन पे हमारा ए रहेगा। इस तरीके से हम लोग लिख देंगे ए आई ओ। अब ऐसे करते करते कितने सारे हमारे अरेंजमेंट बनेंगे उसको हम लोग को समझना है। तो सबसे पहले हमारे पास कितने कॉन्सोनेंट है, सबसे पहले वो समझो, हमारे पास कितने कॉन्सोनेंट है, हमारे पास है छह कॉन्सोनेंट। कितने कॉन्सोनेंट है, सिक्स। तो सिक्स कॉन्सोनेंट है, तो सिक्स कॉन्सोनेंट को हम लोग छह तरीके से सबसे पहले इस पोजीशन पे अरेंज कर सकते हैं। Consonants Consonants, N A N T S, ठीक है। कॉन्सोनेंट्स को हम लोग कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, सिक्स फैक्टोरियल, यानी कि सिक्स पी सिक्स वेज से हम लोग अरेंज कर सकते हैं, that is equals to six factorial, और वो क्या हो जाएगा सेवन ट्वेंटी वेज से, ठीक है। कॉन्सोनेंट को हमने अरेंज कर दिया। Now for vowels, for vowels, अब वोवेल्स के लिए कितने पोजीशन बचे देखो, वोवेल्स यहाँ पे आ सकते हैं, यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पर भी आ सकता है, तो कितना हो गया one two three four five six seven, तो seven position for vowel, seven position for vowel, for vowel. और हमारे पास वोवेल्स कितने टोटल, थ्री वोवेल्स है, कितने, थ्री वोवेल्स। तो थ्री वोवेल्स को हम लोग कैसे अरेंज कर सकते हैं दोस्तों, थ्री वोवेल्स को हम लोग अरेंज कर सकते हैं सेवन पी थ्री वेज से, कितना, सेवन पी थ्री। तो फॉर्मूला है हमारे पास seven factorial upon seven minus three का फैक्टोरियल, ठीक है। तो सेवन फैक्टोरियल क्या है, seven into six into five into four का फैक्टोरियल, और ये क्या हो जाएगा simply four factorial, four factorial four factorial cancel, five into six thirty और सेवन टू हंड्रेड टेन कितना हो जाएगा टू हंड्रेड टेन। इस तरीके से हम लोग ये थ्री वोवेल्स को अरेंज कर सकते हैं। अब टोटल नंबर ऑफ वेज कितने आ जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ वेज कितने आ जाएंगे दोस्तों, टोटल नंबर ऑफ वेज हमारे आ जाएंगे, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, कितने, सेवन ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय हमारा टू हंड्रेड टेन। तो मल्टीप्लाई कर लो आप, इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो आप, ठीक है, इजी है, आप फटाफट कर लो क्योंकि लेंथी वीडियो हो रहा है, फटाफट से हमको ज्यादा कम टाइम है और फटाफट से बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने, तो ये आप ट्राई करना, ठीक है। मल्टीप्लाई करके आपको आंसर लिखना है सिंपल सा। थर्ड वन क्या है, कॉन्सोनेंट और इवन पोजीशन। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है। कॉन्सोनेंट क्या पे बोलते हैं हमारे इवन पोजीशन पे, सी वाला। इवन पोजीशन कौन कौन से होते हैं, टू फोर, देखो one two three four five six seven eight nine हमारे पास लेटर है, तो ये हो गया फोर, ये फोर और नाइन। तो इवन पोजीशन कौन सा, सेकंड फोर्थ, सेकंड के बाद फोर्थ, फोर्थ के बाद सिक्स और एट पोजीशन। तो हमारे पास कॉन्सोनेंट तो आठ, सॉरी कॉन्सोनेंट हमारे पास कितने, छह, और पोजीशन कितने, चार। जैसे बोलते नहीं क्या, हमारे पास गोलियां, गोलियां कितनी हमारे पास, तीन ही है, जैसे गब्बर बोलता था हमारे पास गोलियां तीन है और आदमी चार है, इस तरीके से ही। तो उस गोलियां छह थी तो उसने तीन गोली फायर कर दी थी और उसके बाद हमारा आ, बाद में तीन गोली बच गई थी, फिर उसके बाद उन लोगों ने मारा और तीनों को खत्म कर दिया। वैसे यहाँ पर हमारे पास गोलियां कितनी है, हमारे पास गोलियां छह है, पोजिशन चार ही है। कितनी है, छह गोलियां और पोजीशन चार है। तो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले जो चार लेटर को हम लोग कहाँ पे अरेंज करेंगे, इवन पोजीशन पे। कितने इवन पोजीशन है, वन टू थ्री फोर। तो हमारे पास देखो कितने हमारे पास पोजीशन है, चार। तो देखो हमारे पास for even position, even position, even position पे क्या आ जाएगा हमारा, इवन पोजीशन कितने हमारे पास, चार है। तो हम लोग के पास टोटल लेटर्स कितने, सात, सात में से चार लेटर हम लोग अरेंज कर सकते हैं। तो ये कितना आ जाएगा, seven into six into five into four का फैक्टोरियल अपॉन सेवन माइनस फोर का फैक्टोरियल, ठीक है। वो कितना हो जाएगा, सेवन माइनस फोर का फैक्टोरियल कितना हो जाएगा, थ्री फैक्टोरियल। तो ये पे सेवन इंटू सिक्स, इधर बच्चा हम लोग लिखा seven into six, seven six forty two, forty two multiply five one hundred and twenty, one hundred twenty multiply seven six forty two, forty two और two hundred ten, two hundred ten multiply by four करेंगे तो कितना हो जाएगा। इसको फोर का फैक्टोरियल मत लिखो, इसको लिखो फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री का फैक्टोरियल। क्या लिखेंगे, फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री का फैक्टोरियल लिखते हैं। चलो फटाफट से, तो यहाँ पे कर देता हूँ मैं फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री का फैक्टोरियल। अब देखो सेवन इंटू सिक्स कितना हो गया, forty two, forty two multiply by five करेंगे two hundred ten, two hundred multiply by four, two hundred ten multiply by four करेंगे तो आठ सौ चालीस, eight hundred and eight hundred and forty. और नीचे क्या आ जाएगा, three factorial, three factorial get cancel. अब ये आ गया हमारा इवन पोजीशन का, किसके लिए, इवन पोजीशन। अब हमारे पास ऑड पोजीशन है, तो ऑड पोजीशन कितने हैं हमारे पास, ऑड पोजीशन है हमारे पास अभी पांच है, और लेटर्स हमारे पास कितने बच गए, वो भी पांच बच गए। देखो हमने चार लेटर साथ में, चार लेटर ऑक्यूपाई साथ नहीं थे, सॉरी छह लेटर्स थे यहाँ पे, सॉरी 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 दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास छह लेटर्स थे, तो यहाँ पे छह डालते हैं, यहाँ पर भी थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, यहाँ पे भी छह डालना पड़ेगा हमको। चलो फटाफट से इसको भी अरेंज कर लेते हैं। छह लेटर थे ना हमारे पास, छह कॉन्सोनेंट्स थे, तो six into five into four into six into five ऐसे फोर ऐसे लिखते हैं, और उसके बाद फोर के बाद थ्री आ जाएगा, ओके, और सिक्स माइनस फोर का फैक्टोरियल, ठीक है। अब सिक्स माइनस फोर का फैक्टोरियल कितना होता है, सिक्स माइनस फोर का फैक्टोरियल होता है हमारा टू फैक्टोरियल, कितना होता है, टू का फैक्टोरियल, तो यहाँ पे टू फैक्टोरियल लिख देते हैं। अब सिक्स फाइव थर्टी, थर्टी into four, three three four ज़ा twelve, one twenty, one twenty multiply by three is what three sixty, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री सिक्सटी और two factorial, two factorial get cancel, तो यहाँ पे ऑड पोजीशन का आ गया थ्री सिक्सटी, सॉरी इवन पोजीशन का। अब ऑड पोजीशन के लिए कितने लेटर्स बच गए हमारे पास, पांच लेटर बच गए। देखो चार लेटर ऑक्यूपाई है, चारों के चार कॉन्सोनेंट्स है। अब हमारे पास कितने लेटर्स बच गए, पांच लेटर्स, जिसमें हमारे तीन वोवेल्स हैं और दो हमारे कॉन्सोनेंट है। तो हमारे पास इधर भी कितने, तीन वोवेल्स हैं एंड टू कॉन्सोनेंट्स बच गए। चार यहाँ पे ऑक्यूपाई हो गए ना दोस्तों, चार यहाँ पे ऑक्यूपाई हो गए, दो बच गए। अब टोटल की नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे, सिक्स, सॉरी कितने आ जाएंगे, फाइव पी फाइव, पांचों पोजीशन में से पांच लेटर हम लोग को लेने हैं, ठीक है। अब फाइव पी फाइव आ जाएगा, मतलब क्या आ जाएगा, फाइव का फैक्टोरियल, और फाइव का फैक्टोरियल कितना होता है, वन ट्वेंटी होता है। अब दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका इसका आंसर भी आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। ये भी हो गया। अब O is at the first place और उसके बाद T is at the last place, इसको समझते हैं। ओ हमारा कहाँ पे फर्स्ट प्लेस पे, one two three four five six seven eight nine, और यहाँ पे क्या है, टी है। अब बचे हुए लेटर्स है ना जितने हमारे पास, कितने लेटर्स बच गए हमारे पास, कितने लेटर्स बच गए दोस्तों फटाफट से बताओ। हमारे पास टोटल लेटर्स बच गए सेवन लेटर्स, और सेवन लेटर्स को हम लोग को इन पोजीशन पे अरेंज करना है। कितने पोजीशन पे, one two three four five six seven, seven letter को सेवन पोजीशन पे अरेंज करना है। तो हमारा नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ वेज हमारा आ जाएगा सिंपली सेवन पी सेवन, क्योंकि इससे इन दोनों से हमको लेना देना नहीं है। अब हमारे पास छह ही सात ही पोजीशन बचे और सात ही पोजीशन को हम लोग को अरेंज करना है, क्योंकि हमको क्वेश्चन में ऐसा बोला हुआ है कि ओ को फर्स्ट रखना है और टी को लास्ट में रखना है। तो ओ और टी का पोजीशन फिक्स हो गया, बचे हुए सात लेटर, सात लेटर को अरेंज करने में क्या आ जाएगा सेवन फैक्टोरियल, और सेवन फैक्टोरियल हमने निकाला क्या होता है फाइव जीरो फोर जीरो होता है। कितना होता है फाइव जीरो फोर जीरो, ठीक है। सेवन ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय सेवन करके देखो फटाफट से आ जाएगा seven zero zero seven two zero fourteen one, यहाँ पे सेवन सेवन जीरो फोर्टीन प्लस वन फिफ्टी, इस तरीके से फाइव जीरो फोर जीरो आ जाता है। आगे बढ़े फटाफट से, find the number of ways so that the letters of this history can be arrange as. बहुत इजी क्वेश्चन है, फटाफट समझेंगे इसको। अगर आपको वो क्वेश्चन समझ में आएगा ना क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो क्वेश्चन नंबर एट भी आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले क्या वाई और टी क्या है, टुगेदर है। सबसे पहले इसके अंदर लेटर्स गिन लेते हैं, टोटल नंबर ऑफ लेटर्स कितने हमारे पास वो काउंट करते हैं। तो हिस्ट्री में लेटर्स कितने टोटल गिन लेते हैं फटाफट से, one two three four five six seven, कितने सेवन। वोवेल्स कितने, आई है और ओ है, और कोई है क्या? नहीं है, तो दो, दो लेटर वोवेल्स हो गए। कॉन्सोनेंट कितने हो जाएंगे? कॉन्सोनेंट्स कितने बचेंगे? पांच। हो गया इतना क्लियर? देखो आई ओ ओ और कोई मेरे पास वोवेल्स नहीं है, ठीक है। अब वाई टी आर टुगेदर, हमको क्या बोला, पहला जो बोला वाई और टी को क्या रखना है, टुगेदर। देखो सेम क्वेश्चन जिसमें पीछे था ना वोवेल्स आर टुगेदर, उसके जैसे रखना है। अब वाई और टी जब टुगेदर रहेंगे तो वाई एंड टी टुगेदर, हम लोग इसको क्या लेते हैं, एक लेटर ले लेते हैं X, let Y and T together be X, इस तरीके से हम लोग ले लेते हैं। अब हमारे पास कितने लेटर बच गए, एक्स एक लेटर बच गया, और टोटल कितने लेटर बच गए, अगर टोटल हमारे पास सेवन थे, सेवन में से दो लेटर को हम लोगों ने काउंट कर लिया एक्स, मतलब एक लेटर, तो बच गया पांच लेटर, तो एक्स और पांच लेटर और है हमारे पास, ठीक है। टोटल कितने लेटर बच गए हमारे पास, छह लेटर्स, कितने बच गए, सिक्स। तो नंबर ऑफ वेज कितने आ जाएंगे उसको अरेंज करने के, नंबर ऑफ वेज कितने आ जाएंगे हमारे पास, सिक्स पी सिक्स, यानी कि सिक्स का फैक्टोरियल। देखो टोटल नंबर ऑफ लेटर कितने यहाँ पे अभी सिक्स हो गए, ठीक है, सिक्स का फैक्टोरियल और कितना जाएगा, सिक्स इंटू सेवन ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है, इतना क्लियर है। मगर वाई और टी को टुगेदर बोला हुआ है, टुगेदर मतलब वाई भी पहले हो सकता है, टी भी दूसरा हो सकता है, मतलब दोनों में से कोई भी अपने पोजीशन एक्सचेंज कर सकते हैं। तो Y arrangement for Y and T क्या लिखेंगे, arrangement arrangement for Y and T, Y T together arrangement करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे उसके लिए, नंबर ऑफ वेज हो जाएंगे हमारे टू फैक्टोरियल, क्योंकि दो ही लेटर है ना, दो लेटर को अरेंज करेंगे तो टू ही आंसर आएगा। अब दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, कितना, दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, देखो मल्टीप्लाई करेंगे, ये एक्चुअली एन पी टू होता है, टू पी टू होगा, टू पी टू का टू फैक्टोरियल होता है इसलिए टू आया। ओके, अब दोनों को मल्टीप्लाई करें, टोटल नंबर ऑफ वेज कितना हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ वेज हो जाएगा हमारा सेवन ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय टू, यानी कि वन फोर फोर जीरो। इस तरीके से हमारा क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। अब हमारे पास बी वाला देखो, बी वाला में ना हम लोग को बोला है कि वाई पहले रहेगा और टी बाद में, मतलब वाई पहले रखना है और टी बाद में, तो इन दोनों शफल ही नहीं हो पाएंगे। क्या नहीं हो पाएंगे, शफल ही नहीं हो पाएंगे। तो इसको आपको समझना है, इसको कैसे करेंगे, इसमें सिर्फ इतना ही सेवन ट्वेंटी आएगा, इसमें ये वाला पार्ट आएगा ही नहीं। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये भी आपको आ जाना चाहिए दोस्तों, ये मैं आपको बता नहीं रहा, ये आपको खुद से करना है, ये अलग इस, इसमें का ये अलग पार्ट कर लेंगे दोस्तों, ट्राई करो, नहीं आएगा तो मैं हूं यहाँ पे, कितना इजीली इसका आंसर सेवन ट्वेंटी आ जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा। अब कोई भी सी वाले में क्या बोला, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं, मतलब कैसे भी अरेंज करो अपने को फर्क नहीं पड़ता है। तो हमारे पास टोटल लेटर्स कितने हैं, देखो तीन और चार सात लेटर है हमारे पास, और सेवन लेटर को कैसे भी अरेंज करना है, मतलब हमारा टोटल नंबर ऑफ वेज क्या आ जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ वेज हमारा आ जाएगा सेवन पी सेवन, कितना seven P seven, that is equal to seven का फैक्टोरियल, और सेवन का फैक्टोरियल क्या होता है हमारा फाइव जीरो फोर जीरो, इसका आंसर आ जाएगा फाइव जीरो फोर जीरो। तो ये भी हो जाएगा हमारा, देखो फर्स्ट सेकंड थर्ड इजीली हो गया। अब यहाँ पर देखो begin and end with vowel, अब इसको करते हैं, बिगिन एंड क्या बोला हुआ है, एंड्स विद वोवेल, तो बिगिन करते हैं वोवेल के साथ, begin with vowel, begin and end with vowel बोला हुआ है दोस्तों, इसको समझो फटाफट से। तो begin and end with vowel.
वोवेल। तो इसको समझेंगे फटाफट से। अभी देखो begin and end is vowel बोलते हैं, इसका मतलब बहुत ही मस्त चीज है। देखो स्टार्टिंग में और एंड में मतलब क्या रहेगा हमारा, वोवेल रहेगा। कौन सा है हमारा, डी वाला, ठीक है। तो इसको समझते हैं। तो हमारे पास कितने वोवेल्स है टोटल, हमारे वोवेल्स कितने हमारे पास यहाँ पे टू ही है। देखो एक और दो वोवेल्स है, राइट है। तो दो ही वोवेल्स है, मतलब पहले एक तो आई हो सकता है और एक दो तीन चार पांच, और उसके बाद टोटल सात लेटर है, वन टू थ्री फोर फाइव, और लास्ट में क्या रहेगा ओ। और दूसरा क्या हो सकता है, पहले ओ होगा और one two three four five और लास्ट में क्या होगा आई। तो दो ही पॉसिबिलिटीज है, राइट है। तो इसके लिए आएगा हमारा फाइव फैक्टर, सॉरी क्या हो जाएगा एन पी फाइव, मतलब फाइव पी फाइव हो जाएगा एन पी फाइव, और इसके लिए भी क्या हो जाएगा एन पी फाइव, तो एन पी फाइव हो जाएगा। तो मतलब यहाँ पे एन की वैल्यू हमारी कितनी आएगी फाइव, और यहाँ पे भी एन की वैल्यू फाइव, और इसको सॉल्व करेंगे तो ये भी आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो फॉर इसको इसको नीचे लिखेंगे, अभी इसको समझते हैं पहले। इसको उठाता हूँ मैं यहाँ से, और सॉरी हाँ इसको यहाँ पे ले लेते हैं, ओके। यहाँ पे लिखता हूँ मैं आई, इसको रफ करता हूँ यहाँ से, इसको भी गायब करता हूँ और इसको भी गायब करता हूँ। तो फॉर यहाँ पे आई ओ लिख देते हैं, ठीक है। अब इस चीज को समझेंगे। सबसे पहले पहला पोजीशन पे क्या है आई, और दूसरे पोजीशन पे क्या है ओ। तो ऐसा डायग्राम बना देंगे तो भी वैलिड है, अगर आप लिखना चाहते हो तो लिख भी सकते हैं। तो हमारा नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे, नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे, नंबर ऑफ वेज हमारे हो जाएंगे। अब देखो कितने पोजीशन खाली हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव, दो पोजीशन तो भर गए, पांच पोजीशन को हमको अरेंज करना पांच लेटर के साथ, तो फाइव पी फाइव यानी कि फाइव फैक्टोरियल, और वो क्या होता है मेरा वन ट्वेंटी। उसी तरीके से इसके लिए भी क्या होगा, सेम टू सेम वही कंडीशन आएगा। देखो ये वाला जो इसके लिए भी डायग्राम ऐसे करके उठाओ और बना दो यहाँ पे। यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा ओ, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, फटाफट समझो इस चीज को। देखो यहाँ पे हमारा आ जाएगा नंबर ऑफ वेज, इसके लिए क्या हो जाएगा नंबर ऑफ वेज जब हमारा ओ पहले है और आई बाद में है, उसमें भी same to same five P five, और ये क्या हो जाएगा हमारा five factorial that is equals to one twenty, ठीक है। अब टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे दोस्तों, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी प्लस वन ट्वेंटी यानी कि टू फोर्टी, ये आ गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग जाते हैं, देखो ये, ये भी समझ में आ गया टोटल नंबर ऑफ फेस बहुत बड़ा हो रहा है वीडियो, फिर भी फटाफट से करने की कोशिश करेंगे। अब हमारा कितना हो गया, ये भी डी भी हो गया। अब बोला end with S T, same question, end with S T मतलब हमारे एंड में क्या आएगा, एस टी आएगा। तो देखो ई डी ई डी हो गया, ई देखते हैं अभी एंड विद एस टी, तो एक दो तीन चार पांच छह सात, ये तो फिर फुल हो गया। बचा हुआ पांच पोजीशन किससे हम लोग को बाकी लेटर से फिल करना है, बाकी लेटर कितने फाइव, तो हमारा इसके लिए होगा फाइव पी फाइव, और इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव फैक्टोरियल, और इजीली इसका आंसर भी आ जाएगा वन ट्वेंटी। ये भी इजी है, देखो पांच लेटर हमारे पांच पोजीशन बच गए, इसके अंदर भी पांच पोजीशन बचे तो इसमें भी पांच पोजीशन, तो बहुत इजी क्वेश्चन, आप लोग स्टार्ट करो, आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आने वाला है। और लास्ट में क्या है, start begin with S and end with T, तो सेम इसके लिए भी सेम टू सेम, जैसे ये फंड अप्लाई किया हुआ ना वैसे ही करना है इसमें भी। इसमें क्या होगा, स्टार्ट करना हम लोग को एस के साथ, एक दो तीन चार पांच, और बचे हुए पोजीशन को हम लोग को बाकी लेटर से फिल करना, और लास्ट में क्या हमारे पास टी, तो पांच लेटर को हमको फिल करना, तो उसका फॉर्मूला क्या आएगा फाइव पी फाइव, और फाइव पी फाइव यानी कि फाइव का फैक्टोरियल, और सेम टू सेम इसका भी आंसर कितना आएगा वन ट्वेंटी ही आएगा, ठीक है दोस्तों। सॉल्व करें, ट्राई करें, नहीं आएगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछे, और फिर भी नहीं क्लियर हो रहा डाउट तो आप मुझे Instagram पे आप पूछ सकते हैं, जैसे मैंने आपको आईडी प्रोवाइड की हुई है। आगे बढ़े फटाफट से, इस क्वेश्चन को करते हैं, इसमें मैं पहला क्वेश्चन करके दिखाता हूँ, फिर सेकंड भी एज इट इज करेंगे। Find the number of four digit number that can be form using the digit one two four six eight. हमारे पास नंबर कितने, वन टू फोर सिक्स एट, तो टोटल नंबर्स कितने हो गए, टोटल टोटल डिजिट्स बोल सकते हैं एक तरीके से। टोटल डिजिट्स कितने हमारे पास, काउंट करो, one two three four five six, कितने डिजिट है, सिक्स। ओके, हमको कितने डिजिट नंबर फॉर्म करने हैं, फोर डिजिट नंबर, ठीक है। तो पहले ए में क्या बोला हुआ है, रिपीटेशन अलाउड है, कैन बी रिपीटेड। तो देखो पहले पोजीशन पे देखो one two three four digit number form कर रहा है, तो पहले पोजीशन पे छह के छह नंबर आ सकते हैं, दूसरे पोजीशन पे भी छह के छह नंबर आ सकते हैं, तीसरे पे भी छह के छह आ सकते हैं, चौथे पे भी छह के छह आ सकते हैं, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएगा, six multiply by six multiply by six multiply by six, six six thirty six, thirty six multiply by six, two one six multiply by six करते हैं, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, सिक्स यहाँ पे, थ्री यहाँ पे, six one six plus three nine, six two twelve, तो वन टू नाइन सिक्स हमारा टोटल नंबर ऑफ वेज इसके लिए आ जाएगा। ये क्लियर है आपको? ओके, अब इसको करेंगे डिजिट कैनॉट बी रिपीटेड, तो रिपीट नहीं होगा तो ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है। मतलब हमारे पास एक दो तीन चार, चार पोजिशन है। अब पहले नंबर पे कितने चांसेस आने के, कितने लेटर आने के चांसेस, छह के छह आ सकते हैं, राइट। पहले पे छह के छह आ सकते हैं। अब छह में से एक मैंने यहाँ पे सपोज डाल दिया, अब कितने लेटर बच गए, पांच, तो इसके लिए पॉसिबिलिटीज रहेगी पांच, इसके लिए रहेगी चार, इसके लिए रहेगी तीन, ठीक है। तो देखो बहुत इजीली आ गया आंसर, लेकिन इसको हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर दो तो सेम आंसर रहेगा, लेकिन हम लोग इसको ऐसे करेंगे, हम लोग फैक्टोरियल पढ़ रहे हैं, हम लोग परम्यूटेशन पढ़ रहे हैं, परम्यूटेशन के हिसाब से करेंगे। तो हम लोग कितने हमारे पास letter total six total number of ways लिखो, टोटल नंबर ऑफ वेज क्या आ जाएगा हम लोग के पास, कितने लेटर से, देखो फॉर्मूला हमारा इस तरीके से होता है N P R. Total letter से हमारे पास सिक्स, सिलेक्ट कितने करने हैं हम लोग को, थ्री, थ्री करने की फोर करने, फोर करने दोस्तों, कितने फोर, तो फोर लिख दो। तो six factorial upon six minus four का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा, six into five into four into three into two का फैक्टोरियल अपॉन टू का फैक्टोरियल, कैंसिल कैंसिल, सिक्स फाइव ज़ा, एक सेकंड ना, ओके हाँ देखो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ा ट्वेल्व फाइव ज़ा कितना हो जाएगा सिक्सटी, और ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स ज़ा थ्री सिक्सटी, तो टोटल नंबर ऑफ वेज यहाँ पे कितने हो जाएंगे थ्री सिक्सटी। देखो सेम टू सेम वैसे हमारे पास नंबर है, सेम टू सेम यहाँ पर भी सेम नंबर है। क्लियर हुआ कैसे करना है क्वेश्चन? ओके, ये क्वेश्चन भी बहुत ईजी था, आपने फटाफट समझ लिया। अब ये क्वेश्चन को भी सेम उसी तरीके से करना है, लेकिन थोड़ा सा अलग है। इसको हम लोग पहले ए लिखेंगे। अभी देखो ऐसा नंबर फाइंड आउट करना है, इससे हम लोग को कितने डिजिट नंबर बनाना है, सिक्स डिजिट नंबर बनाना है। कितने, one two three four five six digit number बनाना है। जैसे पहला बोला हुआ है कि वो नंबर डिविजिबल बाय फाइव होना चाहिए, तो आपको ये कंडीशन पता है, कोई भी नंबर अगर फाइव से डिवाइड होता है दैट मींस यूनिट प्लेस पे क्या होता है, जीरो एंड फाइव होते हैं। क्या होते हैं, यूनिट प्लेस पे जीरो एंड फाइव होते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास कौन कौन से डिजिट है, वन टू, देखो three four five six seven eight है, जीरो नहीं है, मतलब यहाँ पे एक ही पॉसिबिलिटी जो क्या आ सकती है फाइव। बचे हुए नंबर को हम लोग किससे फिल करेंगे, थ्री फोर सिक्स सेवन एट। तो टोटल नंबर यहाँ पे कितने, टोटल डिजिट्स कितने हमारे पास, टोटल डिजिट्स है हमारे पास सिक्स है, कितने सिक्स, उसमें से एक तो हम लोगों ने सिलेक्ट कर लिया, बचे हुए चार को हम लोग को सिलेक्ट करके यहाँ पे अरेंज करना है। तो यहाँ पर हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ वेज, अब कितने लेटर हमारे पास, एक चला गया, कितने बच गए हमारे पास, पांच बच गए। तो क्या आ जाएगा फाइव पी फाइव, यानी कि क्या आ जाएगा फाइव का फैक्टोरियल, यानी कि five into four into three into two into one, that is equals to one twenty. ये हमारा इसका आंसर आ जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन को सॉल्व करने का अगर आप कहीं और देखेंगे थोड़ा अलग तरीके से दिखाई देगा, मैं इसको आपको समझाता हूँ। देखो मैं सबसे पहले क्या करूंगा इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन ने बोला number that is not divisible by five, तो इसको सॉल्व करने का बहुत ईजी ट्रिक है। देखो सबसे पहले क्या करना है कि हम लोग फाइंड आउट करेंगे टोटल नंबर ऑफ वेज, उसमें से number divisible by five minus कर देंगे तो जो नंबर डिवाइड नहीं होते फाइव से वो मिल जाएंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पूरा में से और जो डिवाइड होते हैं वो माइनस कर देंगे तो जो बच गए वो डिवाइड नहीं होंगे फाइव से, उसको हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो फटाफट से, तो सबसे पहले number not divisible by five find out करना है, तो सबसे पहले total ways, total ways find करेंगे, total number of ways. Total ways क्या आ जाएंगे हमारे पास, कितने हमारे पास टोटल लेटर्स है हमारे पास one two three four five six, six digits है। उसमें से अपन कितना सेलेक्ट करेंगे, सिक्स के सिक्स, और उसको अरेंज कर देंगे क्योंकि हमारे पास सिक्स के सिक्स पोजीशन है। ओके, आप इसको करेंगे सिक्स फैक्टोरियल, ये कितना हो जाएगा हमारा सेवन ट्वेंटी, राइट है। और the total number of ways, the the digit, the digit जो भी नंबर फॉर्म होता है, the number form not divisible by five, five equals to total ways, total number of ways minus the total ways, उसमें क्या आएगा, numbers are divisible by five, इस तरीके से कुछ आएगा, ठीक है। टोटल वेज कितने हमारे पास 720, नंबर डिविजिबल बाय फाइव कितने हमारे पास 120, सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो 600 इज आवर आंसर. कितना इजीली आ गया दोस्तों, कंसेप्ट समझ में आया, कितना इजी क्वेश्चन था, ये भी अपना दोनों भी हो गए, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन की तरफ और इसी के साथ हम लोग आपके वीडियो को कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा ये भी लेंदी हो सकता है। तो थ्री बॉयज और थ्री गर्ल्स को हम लोग क्या कर रहे हैं, बैठा रहे हैं, थ्री बॉयज को और थ्री गर्ल्स को। सबसे पहला क्या करना है, देयर आर नो रिस्ट्रिक्शन, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं, कैसे बैठाओ, पहला गर्ल, दूसरा गर्ल, तीसरी बॉय, तीसरा बॉय, तीसरी गर्ल, ऐसे कुछ भी अरेंजमेंट कर दो। तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है हमारे पास थ्री, नंबर ऑफ बॉयज कितने हमारे पास थ्री, टोटल टोटल स्टूडेंट्स या स्टूडेंट्स ही बोल दो फिलहाल के लिए, टोटल स्टूडेंट बोल दो, टोटल चिल्ड्रन बोल दो चलेगा, तो मैं स्टूडेंट्स ही लिखता हूँ यहाँ पे। टोटल स्टूडेंट्स कितने हो गए सिक्स। अभी पहला जो बोला नो रिस्ट्रिक्शन, मतलब कैसे भी बैठा हो, तो मतलब सब सबके सबको हम लोग एक कंबाइंड पकड़ेंगे। टोटल वेज कितने आ जाएंगे हमारे पास, हमारे पास कितने बच्चे टोटल सिक्स, सिक्स में से कितने सिलेक्ट करने हैं, सिक्स के सिक्स सिलेक्ट करना है और अरेंज कर देना है फटाफट से, तो वो हो जाएगा six factorial that is equal to seven twenty. तो हम लोग उन लोग को सेवन ट्वेंटी बेस से बैठा सकते हैं। क्लियर हो गया पहला। सेकंड देखो बोला है कि there is a girl at each end, क्या बोला हुआ है कि हर एक एंड पे क्या होनी चाहिए गर्ल। तो टोटल सबसे पहले सिक्स पोजीशन है, one two three four five six, तो यहाँ पर मेरा गर्ल, यहाँ पर भी गर्ल आएगी, यहाँ पर भी गर्ल आ गई। अब बचे हुए पोजीशन को हम लोग को तीन बॉय और एक गर्ल के साथ हम लोग क्या करना है, भरना है। इतना क्लियर हो गया। अब कैसे करेंगे, तो सबसे पहले एंड पोजीशन को करते हैं। हमारे पास टोटल कितनी गर्ल्स है, थ्री। तो थ्री गर्ल्स में से for end points, for end positions बोलो या पॉइंट्स बोलो, एंड पोजीशंस, हमारी गर्ल्स कैसे बैठेंगी, हमारी गर्ल्स बैठेंगी six sorry three P two, क्योंकि दो ही गर्ल बैठ पाएंगे एक पोजीशन पे, एक ही गर्ल बैठती है, तो दो पोजीशन है हमारे पास और गर्ल्स कितनी, तीन, तो तीन में से दो ही गर्ल सिलेक्ट कर पाएंगे, तो ये क्या जाएगा three factorial upon three minus two का फैक्टोरियल। थ्री फैक्टोरियल मतलब क्या होता है, थ्री इंटू टू और उसके बाद थ्री माइनस टू क्या होता है, वन का फैक्टोरियल, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा वन वन कैंसिल, वो तो वैसे भी कैंसिल, थ्री टू सिक्स, तो सिक्स वेज से हम लोग इन दोनों को अरेंज कर सकते हैं एंड पॉइंट्स को। अब हम लोग फाइंड करते हैं बीच के जो पोजीशन बच गए, तो हमारे पास for for mid positions, for mid position, उस केस में क्या होगा, फिर मिड पोजीशन से हमारे पास कितने, थ्री बॉयज हैं एंड वन गर्ल है, तो उसको हम लोग कैसे अरेंज करते हैं, नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे हमारे नंबर ऑफ वेज। देखो हमारे पास टोटल कितने, टोटल कितने बंदे हैं हमारे पास, चार, चारों के चारों को सिलेक्ट करना है और चारों को चारों को अरेंज करना है, कैसे भी, बोला नहीं कि कोई साथ में रखो कोई अलग रखो। तो इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, फोर पी फोर, यानी कितना जाएगा फोर का factorial, that is equals to four three, देखो four into three into two into one, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर वेज से हम लोग इसको अरेंज कर सकते हैं। इतने क्लियर हो गया। अब total number of ways find out कर लेते हैं फटाफट से। तो टोटल नंबर ऑफ वेज क्या आ जाएगा हमारा, total number of way, ways कितने हो जाएंगे हमारे two forty multiply by six, multiply कर दो तो सिक्स में zero zero six four twenty four, two यहाँ पे six zero twelve two fourteen, one four four zero हमारे टोटल नंबर ऑफ वेज दे देंगे किसको, जहां पे हम लोग गर्ल्स को हर एक एंड पे रखेंगे। इतना क्लियर हो गया। अब यहाँ पे क्या होला, boys and girls are at the alternate position, boys और गर्ल को हम लोग को अल्टरनेट पोजीशन पे रखना है। तो पहला समझते हैं गर्ल है, दूसरा बॉय है, फिर गर्ल है, फिर बॉय है, फिर गर्ल है, फिर बॉय है, ठीक है। कितना हो गया, तीन छह पोजीशन हो गए। लेकिन ये बॉय वन है, मान लो ये बॉय टू है और ये बॉय थ्री है, ये जी वन है, ये जी टू है और ये जी थ्री है। इस तरीके से हम लोग है ना, आप जी टू को आप यहाँ पे ले सकते हैं, जी थ्री को यहाँ पे ले सकते हैं, कुछ भी पोजीशन अल्टरनेट कर सकते हैं। देखो गर्ल के लिए इस केस में हमारे पास तीन पोजीशन है, वन टू थ्री, तो तीन गर्ल को हम लोग तीन तरीके से बैठा सकते हैं। सिमिलरली बॉयज हमारे पास कितने हैं, तीन है, तो तीन बॉयज को हम लोग तीन तरीके से बैठा सकते हैं, क्योंकि अल्टरनेट बैठाना है हमको यहाँ पे। क्लियर हो गया इतना। अब ये तो एक केस हो गया। अब दूसरा केस क्या होगा हमारा, बॉयज पहले बैठे हुए हमारे और गर्ल्स दूसरी बैठी हुई है, ठीक है, B G B G B और जी। तो पहला क्या होगा गर्ल, फिर यहाँ पे क्या होगा boy, boy two, G two, boy three, G three. अब इस तरीके से इसको भी शफल कर सकते थे। इस केस में बॉय के पास कितने पोजीशन, थ्री, और गर्ल्स के पास कितनी है, उसके पास भी थ्री है। तो हम लोग एक के लिए फाइंड आउट करेंगे, मल्टीप्लाई टू बाय टू कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ वेज इस इस केस में हम लोग निकालेंगे total number of ways, ऐसे डायरेक्टली लिखोगे तो भी चलेगा, टोटल नंबर ऑफ वेज जो भी निकालेंगे उसको टू से मल्टीप्लाई करते हो, is equals to two multiply by, अब बॉयज के लिए कितने हैं, for boys two multiply by ways for boys plus ways for girls. इतना क्लियर हो गया? कितने तरीके से हम लोग बॉय को अरेंज कर सकते हैं और कितने तरीके से हम लोग गर्ल को। तो two multiply by number of ways of boys, boys कितने हमारे बॉयज का पोजीशन थ्री है, पी थ्री। इस तरीके से इनके लिए भी तीन पोजीशन है और तीन तरीके से हम लोग इसको अरेंज कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको अभी रफ कर दे, फिलहाल की इसकी कोई जरूरत नहीं, आपको समझ में आ गया कि मैंने क्या लिखा हुआ है। ओके आगे देखो तो ये क्या हो जाएगा, two multiply by three P three कितना हो जाएगा, थ्री का फैक्टोरियल, थ्री का factorial, three factorial, three factorial, two into three का फैक्टोरियल, ठीक है, और थ्री का ऐसा हो जाएगा। Okay two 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 ज़ा फोर और ये क्या हो जाएगा थ्री टू ज़ा three into two into one. Okay four three ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर वेज से हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। फोर थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है। इजी क्वेश्चन था भाई, फटाफट से समझ लो भाइयों और इसको सॉल्व कर लो, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन था। अभी हम लोग आज के इसमें के लास्ट क्वेश्चन को भी फटाफट समझ लेते हैं। ऑल बॉयज क्या बोला हुआ है, ऑल बॉयज सिट टुगेदर, सारे के सारे बॉयज सिट टुगेदर, यानी कि बॉय वन, बॉय टू और बॉय थ्री जो है ना हमारे, इसको हम लोग एक एक ही पकड़ते हैं, एक ही बंदा पकड़ते हैं, वो जो क्या है मेरा एक्स है, क्या है, एक ही बंदा है जो मेरा क्या है एक्स है। इतना समझ में आ गया। तो यहाँ पर मैं फोर्थ वन स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, जिसको मैंने क्या पकड़ लिया एक्स। अब G one, G two and G three, इसको हम लोग और प्लस एक्स, ऐसे हमारे पास चार लोग हो गए। अब चारों को हम लोग को अरेंज करना है, राइट है। तो चारों को अरेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, वेज कितने हो जाएंगे, वेज हमारे हो जाएंगे four P four, that is equal to four factorial, और वो क्या होता है फोर थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ट्वेंटी फोर ways. लेकिन अब थ्री बॉयज फॉर थ्री बॉयज, उनको कैसे अरेंज कर सकते हैं हम लोग, थ्री बॉयज को हम लोग अरेंज कर सकते हैं थ्री पी थ्री, उनको भी आपस में अरेंज करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि जो बॉयज है वो लोग भी तो आपस में अपने क्या कर सकते हैं, पोजीशन को अरेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं। तो ये क्या जाएगा थ्री पी थ्री आ जाएगा, थ्री का फैक्टोरियल, और थ्री का फैक्टोरियल यानी कि कितना हो जाएगा हमारा सिक्स। अब टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, टोटल नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएंगे हमारे, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई बाय सिक्स, तो ट्वेंटी फोर सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे सिक्स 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 टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, तो आ जाएगा हमारा one forty four total number of ways आ जाएंगे इस केस में। समझ में आया दोस्तों? कहीं भी कुछ भी डाउट होगा कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा के लिए खुला हुआ, हमेशा हमेशा खुला भी रहेगा, और कोई भी डाउट आएगा फटाफट से वहाँ पे आपके डाउट क्लियर करके लेते हैं। देखो बहुत अच्छे तरीके से मैंने आज समझाने की कोशिश की है, थोड़ा स्पीड गया हो क्योंकि अब वीडियो का लेंथ बहुत ही ज़्यादा लंबा हो रहा था दोस्तों, लेकिन आपको सारे के सारे कंसेप्ट समझाना भी जरूरी था, इसलिए मैंने ढेर सारे क्वेश्चन इसमें लिए हुए। ठीक है, कोई भी डाउट, कोई भी कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी आप क्या कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, अदरवाइज आप मुझे Instagram पे भी सवाल कर सकते हैं। ठीक है, तो होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो like the video, share the video and subscribe our channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो जहां पे हम लोग नेक्स्ट एक्सरसाइज के नेक्स्ट क्वेश्चन, बस बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और सारे के सारे कंसेप्ट को समझ करके लेंगे। ठीक है, तब तक के लिए stay tuned and good bye.